उत्तरायण आ रही है मतलब कि मकर संक्रांति। गुजरात में इसे उत्तरायण बोलते हैं। तो उत्तरायण के अवसर पे बनाते हैं chikki. तो आज हम बनाएँगे dry fruit chikki और मार्केट में जैसी मिलती है वैसे ही घर पे बनेगी, बहुत ही आसान तरीके से। तो dry fruit chikki बनाने के लिए हमें चाहिए बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे मैंने काजू, बादाम, अखरोट, पिस्ता, जो भी ड्राई फ्रूट्स मेरे पास थे सारे मैंने ले लिए हैं एक कटोरी भर के। आप कोई सी भी कटोरी ले सकते हो, जितनी क्वांटिटी में आपको ये chikki बनानी है उतनी क्वांटिटी, मतलब कि बड़ी छोटी कटोरी आप ले सकते हो। आगे जो भी मेज़रमेंट करना है उसी कटोरी से हम करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को ड्राई रोस्ट कर दिया है, अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाए फिर इसमें हम कट लगा देंगे। तो ये ड्राई फ्रूट्स मेरे अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो इस तरह मैंने उसे बीच में से कट कर लिया है। इसे हमें बहुत छोटे पीसेस में कट नहीं करना है, इसे हम दो टुकड़ों में कट करेंगे। मार्केट से जब भी आप dry fruit chikki लाते हो तो वो भी इसी तरह कट किए होते हैं बड़े बड़े टुकड़ों में, तो हम भी इसी तरह कट करेंगे ताकि हमारी chikki भी मार्केट से लाई हो वैसी लगे। मार्केट से ये वाली chikki लाएंगे तो हमें बहुत ही महंगी पड़ती है, लेकिन घर पे आप इसे बहुत ही आसानी से फटाफट से बना सकते हो। तो चलिए मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को कट कर लिया है। अब हम बना देंगे चाशनी। तो ये chikki हम बनाएंगे चीनी से। ये वाली chikki हम चीनी से बनाएंगे तो उसका टेस्ट और टेक्सचर बहुत ही अच्छा आएगा। चीनी थोड़ी सी अनहेल्दी है गुड़ के कंपैरिजन में, लेकिन कभी कभार तो चलता है। उत्तरायण साल में एक ही बार आती है तो एक बार तो हम ये chikki खा ही सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो कटोरी भर के ड्राई फ्रूट्स लिए थे वही कटोरी में मैंने आधी कटोरी भर के चीनी ली है और एक नॉनस्टिक पैन रख दिया है गर्म होने के लिए और उसके अंदर डाल दिया है एक छोटी चम्मच भर के घी और अब इसके अंदर डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पे चीनी को हमें मेल्ट कर देना है। चीनी से हमें कोई चाशनी वगैरह कुछ नहीं बनाना है, खाली चीनी को मेल्ट करना है। चीनी को मैंने मेल्ट होने के लिए रख दिया है और गैस की फ्लेम को अभी मैंने लो रखा है, क्योंकि हाई फ्लेम रखेंगे तो चीनी एकदम जल जाएगी। और ये पहले प्रिपरेशन करना ज़रूरी है तो मैं वो कर रही हूँ। मैंने एक बटर पेपर ले लिया है और उसे मैं घी से ग्रीस कर लूँगी ताकि chikki बिल्कुल भी इसके ऊपर चिपके नहीं, एकदम आसानी से निकल जाए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा घी ले लिया है और उसे बटर पेपर पे अच्छे से फैला लूँगी। ये काम करने का टाइम हमें बाद में नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके बाद की जो प्रोसेस है हमें फटाफट करनी है। बिल्कुल भी हमारी जो chikki वाला जो मिक्सचर है वो ठंडा नहीं होना चाहिए, वरना हमारी chikki अच्छे से फैलेगी नहीं, बहुत मोटी मोटी बनेगी। बटर पेपर को मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो अब चलिए फोकस करते हैं चाशनी पे। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को मैंने एकदम हाई कर लिया है और इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए मैं चीनी को मेल्ट कर रही हूँ। गैस की फ्लेम एकदम लो होगी तो भी हमारी चीनी मेल्ट नहीं होगी, तो गैस की फ्लेम को हाई रखना ज़रूरी है। अगर आपको लगे कि चीनी जलने लगी है तो गैस की फ्लेम को थोड़ा सा लो कर दीजिए। इस तरह करके हमें चीनी को मेल्ट कर देना है। तो चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है, उसमें बढ़िया सा कलर भी आ गया है। चीनी जैसे ही मेल्ट हो जाए गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इसके अंदर डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद उसे फटाफट से मिक्स कर लेना है। सारे ड्राई फ्रूट्स के ऊपर ये चाशनी अच्छे से कोट हो जानी चाहिए।
तो अब अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने सब कुछ। तो अब इसे निकाल लेंगे बटर पेपर के ऊपर और ये जो स्पैचुला है उसी की हेल्प से अभी हम थोड़ा उसे प्रेस करके फैला लेंगे। मिक्सचर अभी बहुत ही गर्म है तो स्पैचुला से इसे इस तरह थोड़ा थोड़ा फैला लेना है और फिर उसके बाद हम बेलन से इसे बेल लेंगे। ये काम हमें थोड़ा जल्दी जल्दी करना होगा, वरना अगर मिक्सचर ठंडा हो गया तो हमारी chikki मोटी मोटी बनेगी, एकदम पतली नहीं बनेगी मार्केट जैसी। तो ये देखिए बेलन ले लिया है मैंने और इसे घी से थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है ताकि बेलन के ऊपर ये chikki का मिक्सचर चिपके नहीं और इस तरह प्रेस करते हुए मैं उसे फैला लूँगी। तो आप देख सकते हो कि इजीली मैंने इसे फैला लिया है और ये ड्राई फ्रूट्स जो साइड में से अलग हो रहे हैं उसे स्पैचुला की हेल्प से इस तरह से दबा के हमें इकट्ठा कर लेना है ताकि ये एक दूसरे से जुड़े रहें, अलग ना हो जाए। और अब इसे फिर से बेल लेना है। तो आप जितना उसे बेल सकते हो उतना बेल लीजिए, जब तक ये गर्म है तब तक अच्छे से बेल जाएगा। chikki जितनी पतली होगी खाने में उतना ही मज़ा आएगा। तो इसे हम जितना पतला हो सके उतना पतला बेल लेंगे। तो चलिए chikki को मैंने बेल लिया है और अब इसके ऊपर कट लगा देंगे। मिक्सचर अभी थोड़ा सा गर्म है तो इसके ऊपर अच्छे से कट लग जाएंगे। मिक्सचर अगर ठंडा हो जाएगा तो उसके ऊपर अच्छे से कट नहीं लगेंगे और जैसे पीसेस हमें चाहिए वैसे हमें नहीं मिलेंगे। तो ये मिक्सचर थोड़ा सा गर्म हो तभी उसके ऊपर कट लगा देंगे। तो ये देखिए सारे कट मैंने लगा दिए हैं। इस तरह का बड़ा सा चाकू आपके पास है तो वो ही लीजिए, उससे फटाफट से हो जाएगा। और अब इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। मिक्सचर एकदम ठंडा हो जाए फिर उसके पीसेस हम निकालेंगे। तो ये देखिए मिक्सचर ठंडा हो चुका है और कितने इजीली इसके पीसेस निकल रहे हैं। तो आपने देखा कि कितनी इजीली ये chikki मैंने बना ली। कोई भी इसे बना सकता है, जो पहली बार बना रहा है उससे भी ये chikki एकदम परफेक्ट ही बनेगी। आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो एक पीस मैं आपको दिखाती हूँ एकदम पास से कि कैसा दिख रहा है। तो ये देखिए लग रही है ना एकदम मार्केट जैसी chikki. इसे मैंने 15 से 20 मिनट में बना लिया है, बहुत टाइम नहीं लगता इसे बनाने में और खाने में और देखने में बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए इसकी आवाज़ मैं आपको सुनाती हूँ कि कितनी क्रिस्पी है। तो आवाज़ सुन के आपको समझ आ ही गया होगा कि chikki कितनी बढ़िया बनी है। तो चलो एक पीस मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कैसे ये टूटता है, कितना इजीली टूटता है। तो ये देखिए कितनी इजीली ये टूट रही है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली chikki बन के रेडी है। इसे आप कभी भी बना सकते हो और इसे एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए अब इसे भर देते हैं एक एयर टाइट कंटेनर में। इसे थोड़ी सी भी हवा लग जाएगी तो ये सौगी हो जाएगी। तो इसे ठंडा होने के बाद फटाफट से एयर टाइट कंटेनर में भर देना है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक आइसक्रीम का डिब्बा जो मेरे पास पड़ा था, तो उसके अंदर ही मैं ये सारी chikki भर लूँगी। तो रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।